हाय एवरीवन, आज हम व्यंजन के बारे में सीखेंगे। व्यंजन स्वतंत्र नहीं होते, इन्हें बोलने के लिए स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है। हिंदी में 33 व्यंजन होते हैं। हिंदी भाषा में चार संयुक्त व्यंजन भी होते हैं। ये दो व्यंजनों के मेल से बने होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। क, ka se kamal. ख, खा से खरगोश। ग, गा से गमला। घ, घ से घर। अंग, इससे कोई शब्द नहीं बनता, इसे शब्द के ऊपर लगाते हैं। इससे अक्षर की आवाज बदल जाती है, जैसे पतंग, रंग। च, च से चम्मच। छ, छ से छतरी। ज, ज से जहाज। झ, झ से झरना। इया, इया से भी कोई शब्द नहीं बनता है। यह आधा अनुस्वार होता है। इसे अक्षर के ऊपर चंद्र बिंदु के रूप में लिखा जाता है, जैसे दांत, चांद, कांटा। ट, ट से टमाटर। ठ, ठ से ठठेरा। ड, ड से डमरू। ढ, ढ से ढक्कन। अण, अणा से भी कोई शब्द नहीं होता। यह कुछ शब्दों के शुरू में या अंत में आता है, जैसे वर्ण। त, त से तबला। थ, थ से थर्मस।
द, द से दमकल। ध, ध से धनुष। न, ना से नल। प, प से पपीता। फ, फ से फल। ब, ब से बतख। भ, भ से भवन। म, मा से मछली। य, य से यज्ञ। र, र से रथ। ल, ल से लहर। व, व से वन। श, श से शहद। श, श से षटकोण। स, स से सपेरा। ह, ह से हल। श, श से क्षत्रिय। त्र, त्र से त्रिशूल। ज्ञ, ज्ञ से ज्ञानी। श्र, श्र से श्रमिक। Thank you for watching the video.